हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं मनीषा, बहुत बहुत स्वागत है आपका MLT education point पर। आज हम पढ़ेंगे RH system के बारे में कि RH system क्या होता है, जिसे हम कहते हैं रीसस blood group system. ठीक है, उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने क्लासमेट के साथ शेयर करें। तो RH system पढ़ने से पहले हम आज abo blood group system का रिवीजन भी करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें blood group system, RH system समझने के लिए abo blood group system अच्छे से समझ में आना चाहिए। वैसे तो मैंने इसको डिटेल में पढ़ा दिया है, तो आप हेमेटोलॉजी के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, लेकिन हम एक बार फिर से इसका रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपका भी रिवीजन हो जाएगा और हमें RH system भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो बात करते हैं abo blood group system के बारे में कि abo blood group system को किसने डिस्कवर्ड किया था फ्रेंड्स? कार्ल लैंडस्टीनर ने इसको डिस्कवर्ड किया था। कार्ल लैंडस्टीनर ने कब किया था? इन 1900 में, 1900 में। ये इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लो, कहीं बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, तो एबीओ सिस्टम क्या होता है? एबीओ सिस्टम जैसा कि आपको पता है, ये तो सबको पता ही होगा कि अपना blood group क्या है, जैसा मेरा ओ पॉजिटिव है। ठीक है, तो अभी हम पॉजिटिव नेगेटिव की बात नहीं कर रहे हैं, वो हम RH system में करेंगे। लेकिन हमारा blood group ए है या बी है या ओ है, ये हमें कैसे पता चलता है? तो ये हमें पता चलता है कि हमारे ब्लड के अंदर सेल्स प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, सेल्स में जैसे WBC, platelet, red blood cells जिसे हम RBC कहते हैं। तो जो रेड ब्लड सेल्स होती है, तो उस रेड ब्लड सेल्स के ऊपर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट है, ये एंटीजन बताता है कि आपका blood group क्या है। ठीक है, जैसे कि अगर ए एंटीजन प्रेजेंट है, ये मैंने ए के जैसा स्ट्रक्चर बनाया है, मतलब अगर आपको ऐसी आकृति दिखाई दे रही है, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, मतलब कि ए, और इस ये बनाऊंगी तो ये होगा हमारा बी, और अगर मैंने ये दोनों बनाए हैं तो ये होगा हमारा AB। ठीक है, और अगर कुछ नहीं है मतलब कि ओ। ये कैसे आपको अभी पता चल जाएगा। तो अगर आपको ये ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, मतलब कि हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर अगर ए एंटीजन प्रेजेंट है तो हमारा blood group कौन सा होगा फ्रेंड्स? ए। ठीक है, ए blood group हमारा होगा। और अगर हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर ये बी एंटीजन प्रेजेंट है तो हमारा blood group कौन सा होगा फ्रेंड्स? बी। ठीक है, अगर आपका blood group बी है तो मतलब कि आपकी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर कौन सा एंटीजन प्रेजेंट है? बी एंटीजन प्रेजेंट है। ठीक है, और अगर दोनों ही एंटीजन प्रेजेंट है, मतलब कि ए भी है और बी भी है, तो आपका blood group कौन सा हुआ? AB। ठीक है, आपका blood group कौन सा हुआ? AB। और एक और blood group होता है जिसके ऊपर कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है, वो खाली होता है, तो मतलब कि जीरो, मतलब कि उसके पास कुछ भी नहीं है। ठीक है, यानी कि सीपर है। ठीक है, तो ये जीरो है, इसके ऊपर कुछ भी नहीं है, तो हम इसको क्या कहेंगे? ओ blood group हमारा है। कौन सा है? ओ blood group. ठीक है, तो कार्ल लैंडस्टीनर ने बताया कि जो एंटीजन प्रेजेंट होता है वही आपका blood group होता है और इसके लिए जो है अपोजिट एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है, मतलब कि नेचुरल एंटीबॉडी इसके अगेंस्ट होती है। अगर जैसे ए एंटीजन है तो एंटीबॉडी कौन सी होगी फ्रेंड्स, बी होगी, और अगर बी है तो एंटीबॉडी ए होगी, और अगर दोनों ही एंटीजन प्रेजेंट है तो कोई एंटीबॉडी इसके पास नहीं होगी। क्यों नहीं होगी ये भी हम अभी बताते हैं। ये एक और बता दूं मैंने कि ये जो ओ एंटीजन है इसके ऊपर कोई एंटीजन नहीं है, ये ज़ीरो है, मतलब कि इसके पास में ये दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी। तो हर एंटीजन के लिए नेचुरल एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये जो ए एंटीजन है तो क्या इसके पास में ए एंटीबॉडी प्रेजेंट होगी तो क्या होगा। अगर मान लो यहाँ पे हमने ये ए एंटीबॉडी ले लिया, ठीक है, ए एंटीबॉडी को हमने ये ऐसे बना लिया, ठीक है। अब ये जो एंटीजन का स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, अगर इसके पास में ए एंटीबॉडी होगी तो क्या ये एंटीबॉडी इस एंटीजन से जाके बाइंड नहीं हो जाएगी? हो जाएगी। और अगर ये एंटीजन इससे जाके बाइंड हो जाएगी एंटीबॉडी तो क्या होगा, एग्लूटिनेशन हो सकता है, यानी कि रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन हो सकता है। इसीलिए जो एंटीजन होता है उसके अपोजिट एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है। तो यहाँ पे हमने देखा कि अगर ये AB antigen है, ठीक है, और अगर हमारे पास यहाँ पे मान लो कि बी एंटीबॉडी है, ठीक है, और अगर बी एंटीबॉडी होगी तो इसके पास तो बी एंटीजन भी प्रेजेंट है ना, तो ये इससे जाके बाइंड हो सकता है, और अगर ए होगी तो ये इससे जाके बाइंड हो सकता है, इसीलिए इसके पास में कोई एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होती है, ठीक है। मैं इसको हटा देती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। ये मैंने आपको समझा ही दिया है, ये भी हटा रही हूँ मैं, ठीक है। ये हमने देखा, ये इतना हमने देख लिया। अब इसके पास में दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है क्योंकि इसके पास में कोई एंटीजन ही नहीं है, ठीक है। ये इतना हमने समझा कि कौन सा एंटीजन प्रेजेंट होता है तो हमारा blood group क्या होगा। मेरा blood group मान लो ओ है तो मेरे पास में कोई एंटीजन नहीं है, लेकिन मेरे पास दोनों ही एंटीबॉडी प्रेजेंट है, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आया। अब हम देखते हैं कि क्या हम ए ग्रुप वाले को बी का बी ब्लड चढ़ा सकते हैं, ठीक है, या फिर बी वाले को हम ए का ब्लड चढ़ा सकते हैं। तो देखते हैं, उससे पहले मैं ये हटा देती हूँ। मैंने यहाँ पे ये भी बनाए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं कि ये हमारा blood group अगर ए है और ये बी है, मतलब कि ये ए ग्रुप वाला पर्सन है ये ए Blood group वाला पर्सन है और ये बी Blood group वाला पर्सन है, ठीक है। अगर आपने इस, एक मिनट मैंने यहाँ पे गलत बना दिया, अगर गलती से कभी इस ए Blood group वाले को ये बी ब्लड हमने चढ़ा दिया तो इसकी रेड सेल के ऊपर क्या प्रेजेंट है, बी एंटीजन प्रेजेंट है, और इसके पास में क्या है, बी एंटीबॉडी प्रेजेंट है, क्योंकि इसका blood group क्या है, ए, तो इसके पास एंटीजन कौन सा है, ए, और इसके पास में बी एंटीजन है और एंटीबॉडी कौन सी है, ए। तो जब अगर आपने गलती से कभी ये बी ब्लड आपने ए वाले को चढ़ा दिया तो क्या होगा, ये रेड सेल इसके पास में आएगी और इसके पास में जो एंटीबॉडी प्रेजेंट है उससे आके बाइंड हो जाएगी, ठीक है। तो ये बी एंटीजन जो है वो इस बी एंटीबॉडी से आके बाइंड हो जाएगा, तो रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन हो जाएगा, ठीक है, एग्लूटिनेशन होगा और रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन होगा। और अगर रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन होता है तो क्या होता है, उसको एनीमिया हो सकता है क्योंकि रेड सेल की कमी हो सकती है, ठीक है। तो आप ए वाले को बी का blood group नहीं चढ़ा सकते। क्यों नहीं चढ़ा सकते ये मैंने आपको बता दिया है। इसी तरीके से मैं आपको एक चार्ट बता देती हूँ, ठीक है, चार्ट बता देती हूँ तो उस चार्ट से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो इसमें मैंने बताया है कि ये हमारा क्या है, ये हमारा blood group है, ठीक है। अगर ए Blood group है तो उसके पास ए एंटीजन होगा और बी एंटीबॉडी होगा। बाकी ये मैंने बता दिया है, ये आप देख लेना, बाकी सब मैं समझा चुकी हूँ, बार बार बोलने का कोई मतलब नहीं है, टाइम वेस्ट करना है। तो ट्रांसफ्यूज़न देखना था मेन तो हमें कि क्या ये जो ए Blood group वाला है, ठीक है, ये ए से किस किस से ले सकता है, तो ये ए से ले सकता है, ठीक है, क्योंकि ये तो इसका खुद का blood group है, तो ये इससे ले सकता है क्योंकि इसके पास ए की एंटीबॉडी नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या ये ए बी से ले सकता है? नहीं ले सकता, क्योंकि इसके पास में क्या बैठा है, बी एंटीबॉडी बैठी है, तो ये इससे जाके बाइंड हो सकते हैं, इसलिए हम इसको ए बी का नहीं दे सकते। क्या हम बी का दे सकते हैं? नहीं दे सकते हैं, इसके पास बी एंटीबॉडी प्रेजेंट है, तो ये भी नहीं दे सकते। अब हम ओ का दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि ओ के पास में तो कोई एंटीजन ही नहीं है, तो ये दे देगा कि भाई तुम ले लो, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं। उसके बाद बी की बात करें तो बी को हम बी का तो दे ही सकते हैं, <clears throat> ए का नहीं दे सकते क्योंकि इसके पास ए एंटीबॉडी है, ठीक है। ए बी का नहीं दे सकते क्योंकि इसके पास ए एंटीबॉडी है। ओ का दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं क्योंकि इसके पास कोई एंटीजन नहीं है। ए बी की बात करें हम तो ए बी को हम ए का दे सकते हैं क्योंकि इसके पास तो कोई एंटीबॉडी ही नहीं है, तो ये ए को भी कह देगा चलो आ जाओ, बी को बी भी दे सकते हैं कि आ जाओ, ए बी भी दे सकते हैं इसको, ठीक है, और ओ भी दे सकते हैं। ये सबसे ले सकता है कि भाई तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, क्योंकि इसके पास क्या नहीं है, कोई एंटीबॉडी ही नहीं है। और अगर कोई एंटीबॉडी ही नहीं होगी तो एंटीजन किससे बाइंड होगा? एंटीजन और एंटीबॉडी को बाइंड होने के लिए एंटीजन की ज़रूरत होगी, तो इसके पास है ही नहीं तो किसी से बाइंड ही नहीं होगा। मतलब कि ये सभी से ले सकता है, इसीलिए हम इसको यूनिवर्सल रिसीवर कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? यूनिवर्सल रिसीवर इसको हम कहते हैं। किसको कहते हैं? AB को, ठीक है। अब बात करते हैं ओ की, तो क्या ओ ए से ले सकता है? नहीं ले सकता, क्योंकि आओ लल्ला जी हमारे पास तो ए एंटीबॉडी है, तो ये ए से नहीं ले सकता। बी से नहीं ले सकता कि भाई तुम भी नहीं आ सकते, ठीक है। ए बी से नहीं ले सकता क्योंकि अब तो दोनों ही बैठे हुए हैं, किसको देंगे, ठीक है, तो ये भी नहीं दे सकता। इसको भी हटाओ, इसको भी हटाओ, इसको भी हटाओ। अब ये ओ वाला जो है वो केवल ओ से ही ले सकता है, क्योंकि इसके ऊपर कोई एंटीजन नहीं है, इसलिए ये सब केवल ओ से ही ले सकता है। पर आपने देखा होगा कि ये ओ जो है वो सभी को दे सकता है, ए को भी दे दिया इसने, बी को भी दे दिया, ए बी को भी दे दिया और ओ को भी दे दिया, सभी को दे दिया इसने। इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं? यूनिवर्सल डोनर। किसको कहते हैं फ्रेंड्स? ओ को। तो ये जो ओ ग्रुप वाला है उसको हम यूनिवर्सल डोनर कहते हैं और AB वाले को हम यूनिवर्सल रिसीवर कहते हैं। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा, जो कि आपने एक रिवीजन किया है अभी उस सिस्टम का। अगर आपको डिटेल में पढ़ना हो तो आप हेमेटोलॉजी की प्लेलिस्ट में जाके देखें। तो मुद्दा नहीं, अब हमारे मेन टॉपिक जो है RH system, इसके ऊपर हम बात करते हैं कि RH system क्या होता है। हम बात करते हैं RH system, जो हमारा आज का मेन टॉपिक है उसके बारे में हम बात करते हैं कि RH blood group system क्या होता है। तो RH system यानी कि इसका नाम RH क्यों रखा गया, क्योंकि इसको सबसे पहले डिस्कवर्ड किया गया था रीसस मंकी में, जो लाल मुंह वाला बंदर होता है ना, उसके अंदर इसको डिस्कवर्ड किया था, जिसे हम रीसस मंकी कहते हैं। इसीलिए इसका नाम RH system या RH blood group system रखा गया। किसने इसको डिस्कवर्ड किया था? Karl Landsteiner and Alexander Wiener ने इन 1940 में इसको डिस्कवर्ड किया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लो, ठीक है। First discovered in rhesus monkey, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सबसे पहले कहाँ पे इसको, सॉरी किसमें इसको डिस्कवर्ड किया गया था, तो रीसस मंकी के अंदर इसको देखा गया था। RH blood group system defined with many antigen about 50, मतलब कि ये RH जो सिस्टम है इसके अंदर बहुत सारे एंटीजन को डिफाइन किया गया है। मतलब 49 50 के समथिंग कुछ है, किसी में 49 बताया गया है, किसी में 50 बताया गया है, मैंने यहाँ पे 50 लिख दिया है। तो 50 के समथिंग एंटीजन जो है इसमें डिफाइन किए गए हैं, लेकिन 6 मैनी मतलब कि 6 टाइप के एंटीजन जो होते हैं, जो कि कॉमन टाइप के एंटीजन होते हैं, वो होता है एक तो capital D, capital C, capital E और स्मॉल डी, स्मॉल सी और स्मॉल ई। उसमें से भी जो कैपिटल डी जो होता है वो मोस्ट प्रिवेलेंट एंटीजन होता है, यानी कि D antigen is widely prevalent than other antigen. जो डी एंटीजन है, जो कैपिटल डी एंटीजन है, वो widely prevalent, most prevalent antigen है अदर एंटीजन से। RH antigen presents on the red blood cells.
जैसा कि हमने देखा था एबीओ सिस्टम में कि हमारा जो ए एंटीजन है, बी एंटीजन है, वो किसके ऊपर प्रेजेंट है, रेड ब्लड सेल्स के ऊपर। इसी तरीके से हमारा जो डी एंटीजन है, RH antigen है, वो भी किसके ऊपर प्रेजेंट होता है, हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसके बाद आता है RH antigen presence positive और RH antigen absence और नेगेटिव। अब आपने सुना होगा या फिर आप भी कहते होंगे कि हमारा जो blood group है वो RH positive या RH negative होता है, ठीक है। जैसे कि मेरा blood group O positive है तो आप यही कहते हो ना कि मेरा blood group ए पॉजिटिव है या बी पॉजिटिव है, ऐसे नहीं कहते हो कि मेरा blood group ए है बी है, ठीक है। तो जैसा हमारा blood group O positive है या बी पॉजिटिव है मान लो, तो इसको हम पॉजिटिव या नेगेटिव किससे कह रहे हैं, इस RH antigen के द्वारा कह रहे हैं कि अगर RH antigen presence है on the red blood cells, यानी कि रेड ब्लड सेल्स के ऊपर अगर RH antigen presence है तो उसको हम क्या कहेंगे, पॉजिटिव, ठीक है, उसको हम क्या कहेंगे, पॉजिटिव। और अगर कोई RH antigen present नहीं है तो उसको हम क्या कहेंगे, RH negative, ठीक है। ये तो हो गया पॉजिटिव और नेगेटिव की बात। अब हम देखते हैं जैसे कि हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर कोई बी पॉजिटिव है जैसे कि, तो इस रेड ब्लड सेल्स के ऊपर बी एंटीजन प्रेजेंट है, ठीक है, और ये RH antigen भी प्रेजेंट है, तो उसको हम क्या कहेंगे, बी पॉजिटिव। क्या कहेंगे फ्रेंड्स, बी पॉजिटिव। और अगर मान लो केवल बी एंटीजन प्रेजेंट है और इसके लिए नेचुरल एंटीबॉडी होती है, ये तो आपको पता ही है, मैं बार बार नहीं बताऊंगी कि इसके लिए एंटीबॉडी ए प्रेजेंट होगी, ठीक है। तो एंटीजन बी प्रेजेंट है, एंटीबॉडी ए प्रेजेंट है, लेकिन इसके ऊपर कोई RH antigen present नहीं है, तो उसको हम क्या कहेंगे, बी नेगेटिव। अगर एंटीजन प्रेजेंट है तो बी पॉजिटिव, अगर नहीं है तो बी नेगेटिव। इसी प्रकार सिमिलरली ए में भी होगा और AB में भी होगा, ठीक है। और ओ में ऐसा होगा, मैंने आपको बता ही दिया है कि जैसे हमारा blood group ओ है तो ओ के पास तो ऑलरेडी कोई एंटीजन नहीं होता है, लेकिन उसके पास दोनों एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है। अगर कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं है और उसके ऊपर अगर RH antigen भी प्रेजेंट नहीं है तो उसको हम क्या कहेंगे, ओ नेगेटिव, ठीक है। और अगर RH antigen और एंटीबॉडी दोनों ही प्रेजेंट है तो क्या होगा हमारा, ओ पॉजिटिव, ठीक है, क्या होगा, ओ पॉजिटिव। तो ये समझ में आया आपको कि RH system से हमें क्या पता चलता है कि हमारा blood group जो है वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। अब हम देखते हैं इसके एंटीबॉडी के बारे में कि इसका एंटीबॉडी का क्या मेन रोल होता है। तो अभी हमने देखा कि अगर रेड सेल के ऊपर RH antigen present है तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और नहीं है तो नेगेटिव होगा, ठीक है। तो अभी हमने RH antigen के बारे में देख लिया। अब हम बात करते हैं RH antibody के बारे में। जैसा कि हमने ABO system में देखा कि ABO system में अगर हमारे पास यानी कि हमारा blood group A है तो ए एंटीजन होगा और उसके लिए एंटीबॉडी कौन सी होगी, बी एंटीबॉडी होगी। अब ये एंटीबॉडी जो है वो नेचुरल एंटीबॉडी है, जबकि RH system में ऐसा नहीं होता है।
RH system में ऐसा नहीं होता है कि इसके ऊपर अगर RH antigen present है तो इसके लिए कोई नेचुरल एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होगी। क्यों? अगर क्योंकि इसके पास में अगर कोई इसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बन गई, अगर इसके पास में RH antibody होगी तो ये इस एंटीजन के साथ जाके बाइंड नहीं हो जाएगी, बाइंड हो जाएगी। अगर बाइंड हो जाएगी तो ये तो अपनी ही रेड सेल को तोड़ डालेगा, इसलिए इसके पास में कोई एंटीबॉडी नहीं होती है। और जबकि एबीओ सिस्टम में इसके पास में जो एंटीजन होता है उसके लिए नेचुरल एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है। तो इसमें हम ये देख लें तो ये डिफरेंस है एक, ठीक है, कि जो एबीओ सिस्टम में उसके लिए एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है, जबकि RH system में उसके अगेंस्ट कोई अपोजिट कोई एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होती है, नेचुरल एंटीबॉडी नहीं होती है। तो अभी हमने एक डिफरेंस भी पढ़ लिया है एबीओ सिस्टम और RH system. एक डिफरेंस और मैं यहाँ पे बता देती हूँ आपको कि ये जो हमारा एबी है, ठीक है, एबी एंटीबॉडी जो है, मतलब कि ये इसकी जो एंटीबॉडी है वो प्लेसेंटा को क्रॉस नहीं कर सकती, प्लेसेंटा को क्रॉस नहीं कर सकती, जबकि ये जो RH antibody है can cross placenta, can cross placenta, यानी कि ये प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकती है। तो ये भी एक डिफरेंस है, मेजर डिफरेंस है। तो ये दो डिफरेंस आपने अभी हमने देख लिए RH system और एबीओ सिस्टम में। तो ये अगर प्लेसेंटा को क्रॉस कर लेगा तो क्या होगा और नहीं करेगा तो क्या होगा, वो अभी मैं आपको आगे बताऊंगी। अभी बस आप इतना समझ लो कि इसमें ये प्लेसेंटा को क्रॉस नहीं कर सकता और ये क्रॉस कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं production of antibody require exposure of antigen, यानी कि इसमें एंटीबॉडी कब प्रोड्यूस होती है, जब एंटीजन का एक्सपोजर होता है। एंटीजन का एक्सपोजर कैसे होता है, जैसे मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो मैं इसको हटा देती हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि एक एग्जांपल हम देख लेते हैं कि एंटीजन का एक्सपोजर कब होता है। जैसे कि मान लो कि एक पर्सन है जिसका blood group बी नेगेटिव है, ठीक है। अब इसको ब्लड की ज़रूरत है, तो इसको ब्लड चढ़ाने के लिए हमें बी नेगेटिव का ही ब्लड देना पड़ेगा, लेकिन गलती से हमने उसको बी पॉजिटिव का ब्लड चढ़ा दिया, ठीक है। तो अगर हमने गलती से इसको बी पॉजिटिव का ब्लड चढ़ा दिया तो क्या होगा, अब ये जो बी नेगेटिव वाला पर्सन है इसके पास में तो कोई RH antigen नहीं है, कोई डी एंटीजन नहीं है, जबकि ये बी पॉजिटिव वाला पर्सन है इसके पास में क्या प्रेजेंट है, डी एंटीजन यानी कि RH antigen present है। तो जब इसकी रेड सेल्स इसके अंदर आएगी, ठीक है, तो इसके पास में जो एंटीजन प्रेजेंट है वो भी इसके अंदर आएगा, ठीक है, और इसके पास में कोई एंटीजन नहीं है, तो जब ये एंटीजन इसके पास में आएगा तो इस एंटीजन के अगेंस्ट इसकी बॉडी क्या बनाना चालू करेगी, एंटीबॉडी बनाना चालू कर देगी। और जब इस RH antigen के लिए एंटीबॉडी बनना शुरू हो जाएगी तो क्या होगा, ये इसको आपस में पकड़ लेगी, यानी कि बाइंड हो जाएगी। और जब ये बाइंड हो जाएगी तो ये क्या करेगी, इसकी ही रेड ब्लड सेल्स को तोड़ डालेगी, ब्रेकडाउन कर डालेगी, और इस कंडीशन को हम कहते हैं हीमोलाइटिक ट्रांसफ्यूज़न रिएक्शन। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? Haemolytic transfusion reaction. इसीलिए हम किसी भी नेगेटिव वाले पर्सन को बी पॉजिटिव वाले पर्सन का ब्लड नहीं चढ़ा सकते। अब हीमोलाइटिक ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन से समझे हम तो हीम का मतलब समझे हम यहाँ पे तो रेड ब्लड सेल्स या फिर, ठीक है, लाइटिक मतलब समझे तो ब्रेकडाउन, यानी कि रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन। जब आप कभी ब्लड ट्रांसफ्यूज़ करते हो और अगर आपने नेगेटिव वाले पर्सन को पॉजिटिव वाले पर्सन का ब्लड चढ़ाया है तो हीमोलाइटिक ट्रांसफ्यूजन यानी कि आरबीसी का ब्रेकडाउन हो सकता है, उसके कारण एनीमिया हो सकता है, जॉइंडिस हो सकता है, पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो ये इतना सीवियर कंडीशन इसमें हो सकती है। तो जब भी आप ब्लड इशू करें तो बहुत मतलब केयरफुली करें, बहुत ध्यान से काम करें। अगला था हमारा क्या, these are IgG in nature therefore can cross placenta. मैंने आपको बता ही दिया है कि ये जो RH antibody जो होती है वो IgG nature की होती है, इसीलिए प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकती है। अब RH factor important in HDL, HTR और इरेथ्रोब्लास्टोसिस फेटालिसिस। तो HTR यानी कि हीमोलाइटिक ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन तो मैंने आपको बता दिया है कि RH factor का इंपॉर्टेंट रोल कहाँ पे है, क्या किस कंडीशन में ये कंडीशन इतनी ज़्यादा सीवियर हो सकती है। तो एक तो मैंने ये आपको बता दिया कि अगर नेगेटिव को पॉजिटिव ब्लड चढ़ा दिया तब। अब एक और है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो होती है इन प्रेगनेंसी। ठीक है, अगर प्रेगनेंसी में RH factor की प्रॉब्लम हुई तो क्या होगा, तो ये भी हम देख लेते हैं। मान लो कि जो मदर है, ठीक है, यहाँ पे हम लिख देते हैं ये मदर है, अगर ये मदर RH negative है, मान लो ए नेगेटिव है, ठीक है, हमने मान लिया ए नेगेटिव है, और इसके अंदर जो फीटस है, जो बच्चा है, वो क्या है, बी पॉजिटिव है, यानी कि उसका RH क्या है, पॉजिटिव है। ठीक है, ये नेगेटिव भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है कि फादर का blood group क्या है। ठीक है, तो अगर ये किस कंडीशन में होता है, जब RH मतलब कि मदर जो है वो RH negative हो और बच्चा पॉजिटिव हो, मतलब कि बच्चा जब पॉजिटिव होगा या मदर नेगेटिव होगी तभी ये कंडीशन होती है। ठीक है, अदरवाइज नहीं होती है। तो हाँ, हम कहाँ थे कि अगर मदर RH negative है और बच्चा जो है उसके अंदर जो है वो RH positive है तो क्या होगा। वैसे तो जैसा हमने देखा कि हमारी जो एंटीबॉडी A है B है can not cross placenta. ठीक है, ये दोनों प्लेसेंटा से दोनों एक जुड़े हुए होते हैं, ये मदर है और ये बच्चा है, इससे इसको न्यूट्रिएंट ऑक्सीजन सब मिल रहे हैं इस प्लेसेंटा के द्वारा, एक मिनट, ये प्लेसेंटा के द्वारा इसको ये सब मिल रहे हैं। तो अब ये जो इसका blood group चाहे ए हो या बी हो, वो हमें उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये ए एंटीबॉडी और बी एंटीबॉडी तो प्लेसेंटा को क्रॉस कर ही नहीं सकती, तो बच्चे को इनसे कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अभी तो फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो बच्चे को कोई नुकसान नहीं है, सेकंड प्रेगनेंसी में होगा, वो भी हम देखते हैं। तो ये बी पॉजिटिव बच्चा जो है, तो जब डिलीवरी होगी, यानी कि बच्चा जब बच्चे का जन्म होगा तो उस वक्त क्या होता है कि थोड़ा ब्लड जो है वो मदर के अंदर आ सकता है। अब जो मदर है इसके पास में कोई RH antigen नहीं है, जबकि ये बच्चा है इसके पास में RH antigen है, ठीक है। तो जब बच्चे का ब्लड माँ के अंदर आएगा तो ये साथ में ये एंटीजन भी आएगा, ठीक है। और जब ये एंटीजन आएगा तो इसके लिए ये जो इसकी मदर की बॉडी है वो क्या बनाएगी, एंटीबॉडी बनाएगी, ठीक है, एंटीबॉडी बना लेगी। तो जब अब ये बच्चा तो बाहर हो गया, ठीक है, बच्चा ने जन्म ले लिया, लेकिन मदर के अंदर क्या आ गई है, एंटीजन आ गया है, और उस एंटीजन के लिए मदर की बॉडी ने क्या बना ली है, एंटीबॉडी बना ली है। क्या मदर की बॉडी के अंदर क्या प्रेजेंट है, मेमोरी सेल। क्या प्रेजेंट है, मेमोरी सेल। तो ये मेमोरी सेल क्या करेगी कि इस एंटीबॉडी को अपने पास छिपा के रख लेगी, होल्ड करके रख लेगी कि बच्चा जब कभी तू एंटीजन वापस आएगा मेरे घर में तो मैं तेरे को मार डालूंगी, ठीक है। तो ये मेमोरी सेल ने इस एंटीबॉडी को छिपा के रख लिया, ठीक है। अब ये तो हो गई फर्स्ट प्रेगनेंसी की बात। अब मुद्दा ये है कि क्या होता है सेकेंड प्रेगनेंसी में। मज़ा आ रहा है पढ़ने में, ठीक है, मुझे तो बहुत आ रहा है मज़ा पढ़ाने में, ठीक है। तो ये हो गई, इसको भी हटाई देती हूँ, ठीक है। तो हाँ, हम पढ़ रहे थे। अब हम बात करते हैं किसकी, कि मदर अगर RH negative है, ठीक है। हम यहाँ पे थे कि मदर हमारी क्या थी, RH negative थी। फर्स्ट प्रेगनेंसी की बात हमारी हो गई थी, सेकंड प्रेगनेंसी की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे लिख देती हूँ मैं सेकंड प्रेगनेंसी, ठीक है, सेकंड प्रेगनेंसी जिसमें मदर क्या है, फिर से RH negative है और बच्चा जो है वो फिर से क्या है, RH positive है। मदर तो वो नेगेटिव ही थी, लेकिन बच्चा जो है वो फिर से RH positive है। जरूरी नहीं है कि सेकंड बार में पॉजिटिव ही हो, नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन पॉजिटिव हो गया तो क्या होगा, ठीक है। तो बच्चा सेकंड बार में भी क्या है, पॉजिटिव है, और मदर जो है वो मान लो ए नेगेटिव है। तो अब क्या हुआ कि जब फर्स्ट प्रेगनेंसी हुई थी तो मदर की जो बॉडी है उसने अपने पास क्या रख ली थी, एंटीबॉडी बना के रख ली थी। किसके अगेंस्ट रख ली थी, इस RH antigen के अगेंस्ट, जो कि उसको कहाँ से मिली, पहला जो बच्चा है उसकी रेड ब्लड सेल्स है। जब मतलब बच्चा की डिलीवरी हुई थी उस वक्त बच्चे के बच्चे का ब्लड और मदर का ब्लड जो है वो मिक्स हो गया था, ठीक है। तो मदर के पास में क्या प्रेजेंट है, RH antibody present है, ठीक है। और हमने देखा कि RH antibody can cross placenta, यानी कि RH antibody placenta को क्रॉस कर सकती है, जबकि AB antibody जो हमने अभी सिस्टम में पढ़ी थी वो प्लेसेंटा को क्रॉस नहीं कर सकती। तो अब इसके पास में तो RH antibody present है, अब ये प्लेसेंटा से जुड़ा हुआ है बच्चा, ठीक है। तो अब इसके अंदर जो एंटीबॉडी प्रेजेंट है, ये RH antibody कहाँ पे चली जाएगी, ये चली जाएगी बच्चे के ब्लड के अंदर, ठीक है। और बच्चे की जो रेड ब्लड सेल्स है उसको क्या कर सकती है, ब्रेक डाउन कर सकती है, क्योंकि ये इसके पास में जो RH antigen presence है उससे जाके बाइंड हो जाएगी और बाइंड होने के बाद बच्चे की जो रेड ब्लड सेल्स है उसको क्या करेगी, तोड़ डालेगी, ठीक है। ये मैंने यहाँ पे तोड़ दिया। तो बच्चे की रेड ब्लड सेल्स अगर टूट गई तो क्या होगा, रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाएगी, हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी, तो उसके कारण क्या हो सकता है, एनीमिया हो सकता है, और क्या हो सकता है, जॉइंडिस हो सकता है, ठीक है। और किसी किसी कंडीशन में बच्चे की डेथ भी हो सकती है, ठीक है, बच्चे की डेथ भी हो सकती है। और इस कंडीशन को हम कहते हैं हीमोलाइटिक डिसीज ऑफ न्यूबॉर्न, यानी कि हीमोलाइटिक डिसीज, हीमो मैंने मतलब आपको बताया था कि आरबीसी, और लाइटिक मतलब मैंने आपको बताया था कि ब्रेकडाउन, क्या बताया था फ्रेंड्स, ब्रेकडाउन और डिसीज, और यहाँ पे एन का मतलब है न्यूबॉर्न, यानी कि बच्चे के अंदर होने वाली एक ऐसी बीमारी जिसके कारण बच्चे की रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन हो जाता है। और वो किसके कारण होता है मैंने आपको बता दिया है। अगर नहीं समझ में आया हो तो वीडियो को दोबारा देखें, ठीक है, बट समझना ज़रूर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, point of view main exam भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से बनते हैं। एक और मैंने बता दिया आपको, एक तो HDN, second है हमारा, इसे हम इरेथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस भी कहते हैं। इरेथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस मतलब कि समझे तो इरेथ्रो मतलब हमारी रेड ब्लड सेल्स, ठीक है, ब्लास्टोसिस मतलब हम समझे तो ब्रेकडाउन या फिर डिस्ट्रक्शन, ठीक है, ब्रेकडाउन यानी कि आरबीसी का ब्रेकडाउन किसके अंदर, बच्चे के अंदर, यानी कि बच्चे के अंदर आरबीसी का ब्रेकडाउन हो जाता है। किसके कारण होता है, एंटीबॉडी के कारण, जो कि कहाँ पे प्रेजेंट है, मदर के अंदर। तो ये मदर के अंदर जो एंटीबॉडी प्रेजेंट है वो बच्चे के एंटीबॉडी से, एंटीजन से जाके बाइंड हो जाती है, ठीक है, और उसके कारण वो एग्लूटिनेशन होता है और उसके आरबीसी को तोड़ सकती है और उसके कारण बच्चे की डेथ भी हो सकती है। तो ये आपको समझ में आया, I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो क्या मैडम इसके लिए कोई प्रिवेंशन नहीं है कि हम बच्चे को बचाने के, जो सेकंड प्रेगनेंसी होती है उसमें बच्चे को नहीं बचा सकते? बचा सकते हैं। मैं इसको हटा दूं, उसके बाद आपको बताऊंगी।
तो मदर के लिए प्रिवेंशन हम क्या करते हैं कि उसके अंदर हम RH antibody inject कर सकते हैं। RH antibody inject कैसे, जैसे कि हमने फर्स्ट प्रेगनेंसी में देखा था, ठीक है। फर्स्ट प्रेगनेंसी में क्या हुआ कि अगर मदर RH negative है और फीटस RH positive है, तो जब बच्चा जन्म लेता है, जब डिलीवरी होती है, तो उस टाइम पे बच्चे का ब्लड जो है वो मदर के अंदर आ सकता है। तो बच्चे का ब्लड जब मदर के अंदर आया है तो उसके साथ में RH antigen भी आएगा, ठीक है, और मदर के पास में तो कोई एंटीजन नहीं है, ठीक है। तो इसके पास में जो RH antigen आया है वो मदर के अंदर आ गया है। अब इसके लिए एंटीबॉडी बनाना चालू करेगी मदर की बॉडी, ठीक है। मदर की बॉडी ने अगर एंटीबॉडी बनाना चालू कर दी तो क्या होगा, ये इस एंटीजन के साथ बाइंड होके इस RBC का ब्रेकडाउन तो करेगी ही करेगी, साथ में जो मेमोरी सेल है इसको होल्ड करके रख लेगी, ताकि जब सेकेंड प्रेगनेंसी हो तो वो फिर से उस बच्चे की RBC को किल कर सके, सॉरी ब्रेकडाउन उसका कर सके, ठीक है। तो इस सेकेंड प्रेगनेंसी वाले बच्चे को बचाने के लिए हम एक प्रिवेंशन करते हैं कि हम बाहर से जो RH antibody inject करते हैं आफ्टर फर्स्ट प्रेगनेंसी, यानी कि बाहर से हमने क्या इंजेक्ट किया, RH antibody. Antibody क्या करेगी कि जो एंटीजन मदर के अंदर आया है इस बच्चे से, ठीक है, फर्स्ट प्रेगनेंसी की बात कर रही हूँ मैं, तो ये एंटीजन आया है तो इस एंटीजन से हमने बाहर से जो एंटीबॉडी डाली है ये इस एंटीजन से जाके क्या हो जाएगी, बाइंड हो जाएगी, और जितनी भी एंटीजन है, जितने भी रेड ब्लड सेल्स आई है उनका ब्रेकडाउन कर देगी, ताकि जो भी रेड सेल है वो ख़त्म हो जाएगी, ताकि जब सेकेंड प्रेगनेंसी होगी तो इसके पास में कोई एंटीजन बचेगा ही नहीं, एंटीबॉडी बचेगी नहीं, होल्ड होके इसने रखी नहीं, क्योंकि इसने एंटीबॉडी बनाएगी तब तक हम बाहर से एंटीबॉडी डाल के इस एंटीजन को, रेड सेल को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो ये हमने देखा कि किस तरीके से हम प्रिवेंशन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं RH typing की, कि हम कैसे देखते हैं कि हमारा blood group जो है वो RH positive है या RH negative है। RH typing बहुत ही ईजी प्रोसीजर है इसकी। देखो, determine the RH antigen D on the red blood cells, यानी कि ये तो हमको पता ही है, इतना पढ़ा हमने, इतने तो ये पता चल ही गया है कि हम इससे क्या देखते हैं कि हमारी रेड ब्लड सेल्स के ऊपर RH antigen यानी कि डी एंटीजन प्रेजेंट है या नहीं, ठीक है। अब हम इसमें ट्यूब टेक्निक करते हैं। ट्यूब टेक्निक या स्लाइड मेथड के द्वारा भी लगा सकते हैं, लेकिन ट्यूब टेक्निक जो है वो बेटर है दिन स्लाइड मेथड से। तो ट्यूब टेक्निक में हम सबसे पहले क्या करेंगे कि हमने वन ड्रॉप क्या डालेंगे हम, एंटी सीरा, जो कि हमने यहाँ पे D1 या फिर D2 भी ले रखा है, D1 भी ले सकते हैं, D2 भी ले सकते हैं, use two monoclonal antibody, D1 या फिर D2, ठीक है। तो वन ड्रॉप हमने एंटी डी की डाली है और उसमें हम वन ड्रॉप डालेंगे 5% रेड सेल, यानी कि पेशेंट का जो भी ब्लड है, ठीक है, पेशेंट का ब्लड ऐड करेंगे हम उसमें वन ड्रॉप, और एंटी डी डालेंगे हम इसमें वन ड्रॉप, ठीक है। मिक्स वाले अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम सेंट्रीफ्यूज करेंगे एट 1000 RPM for 1 minute, यानी कि 1 मिनट के लिए हम इसको सेंट्रीफ्यूज करेंगे 1000 RPM पे। उसके बाद में ऑब्जर्व करेंगे एग्लूटिनेशन। अगर एग्लूटिनेशन शो होता है तो RH positive है और अगर नहीं होता है तो RH negative है। ठीक है, ये IgG nature की होती है, मैंने आपको बता दिया है IgG nature की होती है, इसलिए प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकती है। ये रिएक्ट करती है 37 डिग्री सेल्सियस पे। ठीक है, ये तो हो गई हमारी ट्यूब टेक्निक। अब इसी टेक्निक में एक और होती है AHG technique, यानी कि एंटी ह्यूमन ग्लोबुलिन टेक्निक। उसमें डिफरेंस इतना सा है कि हम सबने ये जो 1 ड्रॉप डाला है, यहाँ पे हम 2 ड्रॉप जो है वो एंटी डी लेंगे, 2 ड्रॉप एंटी डी लेंगे और 2 ड्रॉप जो है वो 5% रेड सेल सस्पेंशन लेंगे। उसके बाद में हम इसको रख देंगे 37 डिग्री सेल्सियस पे। ठीक है, 37 डिग्री सेल्सियस पे 30 मिनट के लिए, 30 मिनट के लिए 37 डिग्री सेल्सियस पे हमने रख दिया। मैं हटा देती हूँ। रखने के बाद में हम क्या करेंगे, 30 मिनट के बाद हम इसको इसमें ऐड करेंगे AHG reagent. क्या ऐड करेंगे, AHG reagent add करेंगे। अगर ये नेगेटिव आ रहा है तो ठीक है, अगर नेगेटिव आ रहा है तो पॉजिटिव आ रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर नेगेटिव आ रहा है तो हम इसमें AHG reagent add करेंगे। AHG reagent add करने के बाद हम इसमें ऑब्जर्व करेंगे कि एग्लूटिनेशन शो हो रही है या नहीं। अगर एग्लूटिनेशन शो हो रही है तो RH positive है और अगर नहीं हो रही है तो RH negative है। ये AHG reagent, इससे हमें देखने की क्यों ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है, एक वीक डी एंटीजन होता है। वीक डी एंटीजन आपको उसमें जो नॉर्मल टेक्निक होती है इसमें ऑब्जर्व नहीं होता है, तो इसके लिए हम AHG technique use करते हैं। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आज हमने पढ़ा RH blood group system के बारे में। इसकी PDF आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, तो ज्वाइन कीजिए MLT education point Telegram group. और मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।